A double F dash tech mewadi, इसे आप अप्लाई कर दीजिए, सीधा आपको यहाँ पर 10% डिस्काउंट मिल जाता है। हेलो दोस्तों, Tech mewadi यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर Water Heater यानी कि गीजर के बारे में, जहां पर आप देखते हैं कि मुख्यतः दो प्रकार के Water Heater आपको देखने को मिलते हैं बाजार में। एक होता है स्टैंड Water Heater और दूसरा होता है यहाँ पर Storage Water Heater. तो आज हमारे पास है स्टैंड Water Heater. दोनों में अपन फर्क देख लेते हैं कि स्टैंड Water Heater होता है वो यानी कि एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए यानी कि एक छोटे परिवार के लिए काफी बेहतर है और कम बजट में आपको मिल जाता है। यहाँ पर जो स्टैंड Water Heater है वो तुरंत पानी को गर्म करके आपके बकेट में डाल देता है और जो Storage Water Heater है वो पानी को गर्म करने में कुछ समय लेता है, यानी कि 3 से 5 मिनट का समय लेता है। उसके बाद में वो पानी गर्म होता है और उसके बाद में बकेट में पानी आता है और उसके बाद में आप नहा सकते हैं। अभी यानी कि सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम में ठंडे पानी से नहाना ये तो नामुमकिन है, यानी कि गर्म पानी मिल जाए तो पूरा दिन अच्छा निकल जाए। तो इसके लिए आज हमारे पास है ZunVolt का स्टैंड Water Heater यानी कि स्टैंड गीजर। इसके बॉक्स डिटेल की बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर कंपनी का लोगो मिल जाता है और इसके बाद में जनपल्स इसकी ब्रांड है और यहाँ पर इसका फोटो देखने को मिल जाता है। और इसके बाद में ये स्टैंड Water Heater है, पहले ही बात कर ली अपन ने कि यानी कि पानी को तुरंत गर्म करके आप तक पहुंचाता है। इसके बाद में यहाँ पर कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, यानी कि टेम्परेचर रेंज है और इसमें एक्स्ट्रा हैवी ड्यूटी एलिमेंट लगे हुए हैं और क्या-क्या फीचर्स है वो आगे अपन बात करने वाले हैं। और यहाँ पर आप साइड में देखते हैं तो 5 स्टार रेटिंग देखने को मिलती है, यानी कि 5 स्टार रेटिंग का मतलब ये होता है कि ये पावर सेवर है। और इसके बाद में वारंटी की बात करते हैं, यहाँ पर 2 साल की इसकी वारंटी दी गई है। और साइड में आते हैं तो यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिखाई देते हैं। क्यूआर कोड को स्कैन करके इस प्रोडक्ट की जो वारंटी है 2 साल की, उसे आप रजिस्टर कर सकते हैं। और इसकी टेक्निकल डिटेल की बात करते हैं तो यहाँ पर ये इसकी कैपेसिटी है वो 3 लीटर है, यानी कि जो 3 लीटर पानी गर्म होगा ऐसे मतलब साइकिल चलता रहेगा। और यहाँ पर पावर कंजप्शन है वो यहाँ पर 3000 वाट है और जो इसमें पावर रिक्वायरमेंट है वो 230 वोल्ट यानी कि ऐसी पावर रिक्वायरमेंट है। और अब इसमें अपन ओपन करके देखते हैं कि इसमें और क्या-क्या मिलने वाला है अपन को और साथ में इसके क्या फीचर्स हैं और कैसे इंस्टॉल करना है वो सब कुछ देखते हैं। तो चलिए एक बार मैं इसे ओपन कर लेता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस बॉक्स को ओपन कर लेता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर ये है आपका हीटर और इसके साथ में ही आपको यहाँ पर मिलती है एक मैनुअल जो आप देख पा रहे हैं और इस पर वारंटी भी दी गई है और इस पर जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं वो भी आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि आप जब भी कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं तो वारंटी का इंस्ट्रक्शन आपको हमेशा पढ़ना चाहिए, तब जाके आपका जो सही वारंटी क्लेम कर सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ पर गीजर के फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख रहे हैं कि अंडाकार इसकी बॉडी है और ये जो बॉडी है वो एक एबीएस प्लास्टिक से बनी हुई है। इसके साथ में ही आप देखते हैं यहाँ पर आईएसआई सर्टिफाइड है और यहाँ पर जो कंपनी का लोगो लगा हुआ है और स्टैंड Water Heater है, यानी कि ये पानी को तुरंत गर्म करेगा। और इसके साथ में ही आपको यहाँ पर हीटिंग के इंडिकेट करने के लिए यहाँ पर दो एलईडी दिखाई दे रही है। यहाँ पर जैसे रेड कलर की हीटिंग एलईडी है, जब भी पानी गर्म हो जाएगा तो ये हीटिंग एलईडी जलना शुरू हो जाएगी। इसके साथ में यहाँ पर यानी कि थर्मल कट ऑफ दिया गया है, यानी कि टेम्परेचर के हिसाब से वो ऑटो कट ऑफ हो जाएगा। जैसे ऑटो कट ऑफ होगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं कट ऑफ की एलईडी जलना शुरू हो जाएगी। इसके बाद में अपन बात करते हैं तो इसमें जो हैवी कॉपर की एलिमेंट दिए गए हैं और जो टेक्नोलॉजी है वो यानी कि एवीएस टेक्नोलॉजी है, यानी कि एंटी वैक्यूम टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है। और पावर कंजप्शन की बात करते हैं, यहाँ पर 3000 वाट पावर कंजप्शन है। दोस्तों सबसे बढ़िया बात यह कि इसे आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि अगर आप ऑनलाइन भी खरीद रहे हैं तो इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके बैक साइड में आप देखते हैं तो यहाँ पर तीन यानी कि जो कील होती है वो कील लगा दीजिए एक बार सबसे पहले तो बाथरूम में, और इसके बाद में इसे आप टांग दीजिए। टांगने के बाद आप देखते हैं तो यहाँ पर बैक साइड में नीचे की साइड में यहाँ पर एक तो रेड कलर का पोर्ट दिया गया है और दूसरा दिया गया है यहाँ पर ब्लू कलर का। जो ब्लू कलर का है वो यानी कि ठंडे पानी के लिए है, जो यानी कि टंकी से ठंडा पानी आ रहा है उसका पाइप आप यहाँ पर लगा देंगे और उसके बाद में जो गर्म पानी आप जिस नल में देना चाहते हैं वो यहाँ पे लगाएंगे। इसके साथ में आपको यहाँ पर एक पाइप और दिखाई दे रहा है, ये एक एक्स्ट्रा फीचर्स है इसका, यानी कि जैसे ही पानी अगर ओवरहीटेड हो जाता है यानी कि ज़्यादा गर्म हो जाता है और उसमें वाष्प बनती है, और वैसे तो इसमें ऑटो कट ऑफ है यानी कि थर्मल कट ऑफ है, कट ऑफ होने के बाद भी अगर उसमें गर्म वाष्प बन रही है तो वो यहाँ से निकल जाती है, यानी कि एक वैक्यूम के द्वारा बाहर निकल जाती है। तो इससे यानी कि इसकी और सेफ्टी बढ़ जाती है और इसकी लाइफ बढ़ जाती है यहाँ पर। अब यहाँ पर पावर की बात करते हैं तो यहाँ पर जो पावर केबल दी गई है वो 16 एम्पियर की पावर केबल है, यानी कि इसके लिए आपको 16 एम्पियर का पावर बोर्ड चाहिए। जो आप देख रहे हैं अभी हमारे पास 16 एम्पियर का पावर बोर्ड है, इसे आपको लगाना है। इसमें लगाने के बाद इसे आप चालू करके अपना पानी गर्म कर सकते हैं। इस, इसके साथ में आपको एक विशेष ध्यान रखना है कि जब भी आप Water Heater या फिर और कोई भी ऐसा बड़ा इक्विपमेंट आप अपने घर में लगा रहे हैं तो आपको प्रॉपर अर्थिंग करना बहुत जरूरी होता है। इससे यानी कि जितने भी आपके इक्विपमेंट लगे हुए हैं, चाहे हीटर है, फ्रिज है, कोई सा भी इक्विपमेंट है, उसमें सेफ्टी बढ़ जाती है। अगर कोई भी शॉर्ट सर्किट होता है या फिर कोई भी ऐसी दिक्कत आती है तो उसमें और सेफ्टी बढ़ जाती है, यानी कि वो जलते नहीं हैं और इसके साथ में ही उसकी लाइफ भी और ज़्यादा बढ़ जाती है। अब दोस्तों इसे खरीदने के लिए और इसकी कीमत जानने के लिए आपको जाना है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा और इस लिंक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसे आप कार्ट में ले लीजिए। कार्ट में लेने के बाद आप देखते हैं कि इसकी जो कीमत आ रही है उसमें और आप डिस्काउंट चाहते हैं तो हमारा जो प्रमोशन कोड है A double F dash tech mewadi, इसे आप अप्लाई कर दीजिए, सीधा आपको यहाँ पर 10% डिस्काउंट मिल जाता है। यहाँ पर जो भी आप इस वेबसाइट से खरीदते हैं, कोई सा भी प्रोडक्ट हो, चाहे solar हो, चाहे बैटरी हो, चाहे यहाँ पर इन्वर्टर हो, कोई सा भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपको अगर ये प्रमोशन कोड अप्लाई करते हैं तो आपको सीधा यहाँ पर मिलता है 10% सीधा डिस्काउंट। तो अभी ऑर्डर कीजिए, जाइए डिस्क्रिप्शन में। तो वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करना है, साथ में इसे लाइक करना है। अगर आपके कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं, हम उसका रिप्लाई जरूर देंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ में ही घंटे का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।